तो फ्रेंड्स आज मैं H4900 का सेकेंड ट्रायल लेने वाला हूं जिसमें मैं इसका टोटल फ्लाइट टाइम टेस्ट करूंगा और इसके लिए मैं पुरा एकदम खुले मैदान पर आया हुआ हूँ जहां पर मेरा अभी ड्रोन वेट कर रहा है जो इसका हीटर टेंपरेचर 40 डिगरी तक आने का यहां पर देख सकते हैं और मैं फ्लाइट करूंगा लॉइटर मोड पर इस अभी हीटर टेंपरेचर जैसे ही 40 दिगरी चला गया तो यह रेडी टू आर्म रेडी टू आर्म हो गया अभी ग्रीन कल का यहां पर सिगनाल आप देख सकते हैं तो इसको मैं भी टेक आप करने वाला हूँ ट्रोन है एयर पे आल्टिट्यूड है 14 मीटर और फ्लाइट टाइम है 3 मिनिट बैटरी 96 बैटरी वोल्टेज है 24.2 आप्रोक्समेट 5.5 तो पॉइंट 6 वोल्टेज का स्याग वा जिसके बज़े से यहां पर अभी यह 24.2 है तो अभी देखते हैं कितना फ्लाइट मिल रहा है अभी तो थाड़े तीन मिनिट हुआ है अभी तो फ्रेंड्स इस तील इन दा एयर अभी यह एयर में है और जो बैटरी वोल्टेज है तो बैटरी वोल्टेज है तो लेट सी अभी यहां देख सकते हैं बैटरी वोल्टेज है त्विन्टी टू बोल्ट अपरोक्स और फ्लाइट टाइम हो चुका है 30 मिनिट हो द्रोन स्टिल इन दा एयर कि लेट सी यह और कितना फ्लाइट टाइम दे सकता है तो अभी बैटरी बोल्टेज है 21.8 और फ्लाइट टाइम हो चुका है 32 मिनिट्स और ड्रोन स्टील इन दा एर मेरे हिसाब से अगर मैं 21 बोल्ट तक इसको डाउन करता हूं तो यह मुझे आराम से 40 मिनिट का फ्लाइट दे देगा बट मैं इसको 21.5 में इसको लैंड करवाऊंगा तो जैसे मैं लैंड करवाऊंगा मैं आपको दिखा दूंगा कि इसमें अभी बैटरी वोल्टेज क्या है और फ्लाइट टाइम क्या है तो तिल टाइम अभी मैं सिंगल हंडल क्यामरा उसकर रहा हूं तो मैं भी यह लैंड करते टाइम आपको दिखाना पाऊं तो जैसे ही मैं इसको लैंड करूँगा एगें मैं आपको इस वीडियो में आपको दिखा दूँगा मैं अभि द्रोन लैंड हो चुका है फेल्शे एंगेज हो गया मैंने इसको फेल्शेप है इसको 21.5 में ही एंगेज किया था तो जैसे विशी 21.5 टच किया तो यह हो गया लैंड तो सबस्क्राइब यहां पर देख सकते हैं 35 मिनिट का उड़ाइब इस हाँ पॉइंट तक ही चाहँ रहा हैं तो यहां सब्सक्राइब house लेके जाओंगा फैल सेब को तो यह मुझे और फाइप मिनिट का एक्स्ट्रा फ्लाइट टाइम दे देगा और जैसे कि यहां पर मैं यह नॉर्मल बैटरी उज़ कर रहा हूं जी एंद्री का उसमें साइध थोड़ा सा क्वालिटी अच्छा नहीं हो सकता है बर टाटू का अगर एच्वी श ट्रोन है यह अपना विदाउट पेलोड है और इस ट्रोन का वेट अभी 3.5 kg है विद बैटरी 5.5 kg का है तो जैसे इसमें बड़ा बैटरी लगेगे और उसके बाद उसका फिर से फ्लाइट टाइम चेक करेंगे एक बार दुबारा जब मेरे पास दुसरा टाटू के बैट वाव फ्रेंड अभी वैसे तो इंटर चल रहा है बट यहां पर मेरे गाओं में चारोत अब अंधरा कोई धंडी नहीं है और मोटर्स एकदम नॉर्मल कुछ भी नहीं है गरम है ही नहीं जबकि होबरिंग में मोटर्स गरम होने चाहिए इसमें कुछ है नहीं हलका हलका वा तो काफी अच्छा है काफी अच्छा परफ्रेंस मिला मेरे को यह जो प्रोपेलर है प्रोपेलर ही बहुत अच्छे क्वालीटी के है जो 33 ग्राम लाइट वेट है इसी के बज़े से जो लोड है मोटर्स के अबरे इतने आते नहीं है अदर्वाइस नॉर्मल कारबन 72 ग्राम के असपास वेट होता है उसी साइज का तो उसमें साइध थोड़ा फरक पड़ सकता है बट यह इने सीरिस का प्रोपेलर है तो इसलिए मोटर्स का कंडिशन मीं बढ़िया है अब रही बात इसकी बाकी ट्यूनिंग बगरा के सब कुछ फास्क्लास हूड रहा है अ अब गूड़ दे